नमस्कार, घटना चक्र में आप सबका स्वागत है। देश के प्रधानमंत्री ने कल कहा है कि राज्यपालों को सक्रिय भूमिका निभाई जानी चाहिए। राज्यपालों की भूमिका को लेकर के जब से देश आजाद हुआ है उनकी भूमिका को लेकर के हमेशा विवाद रहा है, चर्चा रही है। अगर कोई राज्यपाल राजभवन के भीतर रह करके पांच साल चुपचाप बिता दे तो ये कहा जाता है कि शांतिपूर्ण कार्यकाल रहा। लेकिन कोई राज्यपाल किसी मुख्यमंत्री को हटा करके किसी नए मुख्यमंत्री को शपथ दिला दे और खुद भी चला जाए तो उसको कहा जाता है कि ये राज्यपाल थोड़ा ज्यादा सक्रिय था। सक्रियता का क्या मतलब है? प्रशासन की सक्रियता, लोगों के आंसू पोंछने की सक्रियता या रामकथा कहने की सक्रियता? आखिर राज्यपाल की क्या भूमिका होनी चाहिए? राज्यपाल कैसे काम करे किसी राज्य के अंदर? संवैधानिक दृष्टि से राज्यपाल संविधान का रक्षक होता है। क्या मंत्रिमंडल की ना सुने, राष्ट्रपति की ना सुने, प्रधानमंत्री की ना सुने? ये तमाम तरह के सवाल हैं। अगर आप इस प्रोग्राम में शिरकत करना चाहते हैं तो हमारा नंबर है दो चार एक शून्य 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 एक, दो चार एक शून्य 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 तीन। हमारे बीच में दो मेहमान हैं जो कि खुद GOVERNOR रहे हैं, BHISM NARAIN SINGH जी हैं हमारे बीच में, लेकिन उनसे लगभग लगभग बारह साल भीष्म नारायण जी GOVERNOR रहे हैं, तमिलनाडु के, असम के और लगभग लगभग सात राज्यों के करीब। भीष्म नारायण जी, आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। और हमारे बीच में दूसरे पूर्व राज्यपाल हैं SWARAJ KAUSHAL जी हैं, जो कि मिजोरम के राज्यपाल रहे हैं। SWARAJ KAUSHAL जी, आपका भी स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। प्रोग्राम की शुरुआत हम आप ही से करें भीष्म बाबू के पहले तो ये जो प्रेजेंट कंटेस्ट है, प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा है कि राज्यपालों को सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए और राष्ट्रपति ने भी कहा है कि दो हज़ार तीन वर्ष को एक क्रियान्वयन वर्ष बनाना चाहिए, जाके दो हज़ार बीस तक हम लोग जो एजेंडा तैयार कर रहे हैं उसके लिए आधारशिला रखी जाए। आप इतने लंबे अरसे तक GOVERNOR रहे हैं, राज्यपाल रहे हैं, सक्रिय GOVERNOR क्या होता है? सबसे पहले तो यही बताएं।
सक्रिय GOVERNOR शब्द से हम लोग को नहीं जाना चाहिए।
नहीं नहीं, मैं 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 अपने दर्शक, उसके बाद में मैं आपकी सारी बात सुनूँगा। मैं अपने दर्शक को ये बताना चाहता हूं आपके मुखारविंद से, आपके उससे, कि आपके लिए सक्रिय राज्यपाल क्या है।
सक्रिय राज्यपाल का मैंने इसलिए इस शब्द का की व्याख्या अपने ढंग से मैं आपको करूं तो अच्छा लगेगा।
हाँ हाँ।
सकारात्मक भूमिका निर्वाह करने वाला राज्यपाल, ये ज्यादा उपयुक्त शब्द होगा बनिस्बत कि आपने जो शब्द का इस्तेमाल किया, आपने यानी प्रधानमंत्री जी ने जिस शब्द का इस्तेमाल किया। सवाल यह है कि राज्यपाल का पद एक स्वतंत्र पद है, संविधान से इसकी उत्पत्ति है, इसको कोई निर्देश नहीं दिया जा सकता है और राज्यपाल का क्या कर्तव्य है ये संविधान में स्वयं भी निहित है।
जी।
उसका ओथ स्पष्ट करता है कि उस, उसकी उसकी भूमिका क्या है।
159 के तहत
159 में उस, उसका शपथ ग्रहण होता है, उसी में है कि वो प्रिजर्व करता है, प्रोटेक्ट करता है, डिफेंड करता है कॉन्स्टिट्यूशन का, लेकिन वो डिवोट करता है अपना समय वेलबींग ऑफ द पीपल के लिए ऑफ द स्टेट.
जी। जी।
ये भी उसी ओथ के अंदर है।
जी।
लेकिन वो उसके सामने जो
एक एक भीष्म बाबू, एक कॉल है शायद हमारे दर्शक कोई मुंबई से सवाल करना चाहते हैं, पहले उसको सुने फिर बातचीत का सिलसिला बढ़ाएंगे, हमारे पास समय है। आ, हेलो, नमस्कार जी, आप अपना नाम बताएंगे?
हाँ नमस्कार साहब, मैं तिलक राज यादव मुंबई से बोल रहा हूँ।
तिलक राज जी बताएं क्या सवाल है।
मेरा सवाल यह है कि राज्यपाल जी वो राज्य के एक प्रमुख व्यक्ति होते हैं और उन्हें कोई भी डिसीजन संविधान के अगेंस्ट नहीं लेना चाहिए और न ऐसा कोई डिसीजन लेना चाहिए जिसे संविधान का माखौल उड़ाया जाए।
जी। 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 हम्म। जी। हम्म।
मेरे सामने एक दो मिसालें आई, जैसे बिहार में राज्यपाल जी ने चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार जी को शपथ विधि करा दिया, जो बेचारे सिर्फ सात दिन रहे और उसके पहले चली गई।
जी। हम्म।
उसी तरह से यूपी में एक हो गया था कि चीफ मिनिस्टर सिर्फ 24 घंटा ही रहे।
हम्म। जी।
तो राज्यपाल जी को ऐसा निर्णय, ऐसा डिसीजन तो नहीं लेना चाहिए जो देश के लिए हंसी और मजाक बन जाए, पब्लिक हंसे।
जी, धन्यवाद आपका।
बस मेरा यही सवाल है।
आपका मतलब यह है कि फैसले सोच समझ कर लेने चाहिए, उस फैसले पर बातचीत बाद में करेंगे। पहले हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि राज्य का जो पालक है राज्यपाल, उसकी सक्रिय भूमिका क्या हो सकती है।
जी, तो उसी पर चर्चा रही थी जिसको मैंने सकारात्मक भूमिका शब्द उसके उसका सब्स्टिट्यूट हमने दिया है शब्द सकारात्मक भूमिका। सकारात्मक भूमिका यह है कि जैसा मैंने जिक्र किया कि ये पद तो इसीलिए बनाया ही गया है कि जिसमें राज्यपाल अपने मंत्रिमंडल के सलाह पर कार्य करें और उनको डिस्क्रिशनरी पावर भी कहीं कहीं दिया हुआ है, मगर उन, उनका पर, उनको जो अस्थायी रूप से उनका जो कार्य है वो ये है कि एक फ्रेंड, फिलोसोफर, गाइड के रूप में वो अपनी सरकार को सलाह दें, उनको एक सेज के रूप में, जिसको राष्ट्रपति जी ने सेज संत का शब्द का इस्तेमाल किया है, बहुत सही किया है कि वो परामर्श भी दें और सावधान भी कर दें जहां राज्य सरकार गलती करने वाली है। तो ये भूमिका उनकी है जिसको उनको करना चाहिए। और इसके अतिरिक्त अगर वो कोई दूसरी भूमिका करेंगे तो जो ये प्रश्न कर रहे थे उसके मुताबिक वो सही नहीं होगा, क्योंकि राज्यपाल की जो सीमा है, कॉन्स्टिट्यूशनल जो कन्फाइन है, उसके अंदर ही उसको उनको कार्य करना है।
बहुत बढ़िया बात आपने की, संविधान के दायरे में रहना है। पहले SWARaj KAUSHAL जी से पूछें कि सक्रिय का क्या मतलब है। आपके पास दो ही चीज है, एक तो आप वकील भी हैं, <laughs> तो उस हिसाब से भी मुझको आप बताइए कि सक्रिय जब कोई प्रधानमंत्री कहता है कि देश के राज्यपाल को सक्रिय होना चाहिए तो what does it mean?
जब कोई वकील राज्यपाल हो जाए तो सबसे पहले जो उसे करना चाहिए कि उसे भूल जाना चाहिए कि वो वकील भी है, वरना कानून बाजी में ज़्यादा रहते हैं और जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट हैं उसको भूल जाते हैं।
जी। जी।
ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि देश में डेमोक्रेसी है, चीफ मिनिस्टर के पास डेमोक्रेटिक मैंडेट है, जनता का फैसला उसके साथ है, वो फैसला हमारे पास नहीं है। तो किसी भी नॉमिनेटेड हेड को, एक डेमोक्रेटिक हेड को बहुत ही रिस्पेक्टफुली ट्रीट करना चाहिए। इस प्रोएक्टिव का मतलब यह है कि जनता की भावनाओं को, जनता के दिए हुए फैसले का आदर करना। GOVERNOR की जिम्मेदारी प्रोएक्टिव।
नहीं, नहीं, ये तो सब, देखिए, ये तो सब कॉन्स्टिट्यूशन में दिया ही हुआ है।
जी,
मैं सिर्फ जो अभी जानने की कोशिश में हूं कि ग-, सक्रिय GOVERNOR का क्या मतलब है?
I believe who stays within the constitutional parameters, uh, is my limit of being a, a proactive governor. I, mm, being a proactive governor doesn't mean go beyond the constitutional confines, as, uh, Bhishma Babu says, or go beyond the constitutional limits. See, uh, as I told you, the mandate of the constitution is very clear.
Ji.
Mandate, democratic mandate is with the chief minister. The governor has to be aware of this mandate all through his tenure.
Ji.
And we must facilitate the chief minister in executing and delivering goods to the people on account of the democratic mandate. It is wrong to overrule that democratic mandate just because of the fact that you are appointed on the advice of the center or you are representative of somebody in Delhi. The fact is that people have assigned a particular role to the chief minister as a democratic head of the government. We have to make sure of reminding the chief minister about this aspect and not to cross what is called a Lakshman Rekha.
बहुत बढ़िया बात की आपने, लेकिन ऐसा सब राज्यों में हो नहीं रहा है कि संविधान की इनकंसिस्टेंसी के तहत अगर कोई काम होता है तो जो संविधान का दायरा आपको मिला हुआ है उसमें कितने राज्यपाल एक्टिव रहते हैं और कितने इनएक्टिव हैं, ये ये भी सवाल है। स्वराज जी, हम लोग लौट करके आते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। हमारे तीसरे मेहमान ROMEsh BHANDARI जी आ गए हैं और एक छोटे से ब्रेक के बाद लौट करके आएंगे। लेकिन अगर आपके जहन में कोई सवाल है राज्यपालों की भूमिका के बारे में, खासतौर से सक्रिय भूमिका के बारे में, तो आप सवाल कर सकते हैं। हमारा नंबर है दो चार एक शून्य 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 एक और दो चार एक शून्य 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 तीन। छोटे से ब्रेक के बाद।
घटना चक्र के सह प्रायोजक एमडीएच मसाले।
असली मसाले सच सच MDH, MDH.
तवा फ्राई भरवा मसालेदार।
एमडीएच का नया तवा फ्राई मसाला सब्जी में भरा या ऊपर लगाया, एमडीएच तवा fry masala.
छोड़ूंगा नहीं।
Once a rag picker, now she has a book in her hands. Life was a constant struggle. Now she is confident of her future. A small step was a big effort. Now he's ready for the walk of life. Unloved and uncared for, now they take life easy. Concern India Foundation strives to give them a better future. Only you can help make it possible. Life was a constant struggle. Now she is confident of her future. Concern India Foundation strives to give the disadvantaged a better future with your help.
ऊपर से डालो थोड़ा सा चंकी चाट मसाला, वो छोले बल्ले बल्ले की बैंगन भाजा, एमडीएच चंकी चाट मसाला, दुगने मजे वाला एमडीएच। असली मसाले सच सच MDH, MDH.
Once a rag picker, now she has a book in her hands. Concern India Foundation strives to give the disadvantaged a better future with your help.
MDH रूह अगरबत्ती की सुगंध, ओ भगवान सचमुच प्रसन्न। एमडीएच रूह।
प्रण से प्रयास, प्रयत्न से विश्वास, विश्वास से संभव।
कर दिखाए लगन ऐसी ऐसी जैसे भक्ति, भक्ति से है शुद्धता, शुद्धता से शक्ति।
राजधानी बेसन, शक्ति शुद्धता की।
Ghatnachakra में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग चर्चा कर रहे हैं राज्यपालों की सक्रिय भूमिका के बारे में। क्या वास्तव में राज्यपालों की कोई सक्रिय भूमिका होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? यानी कि प्रशासन में पारदर्शिता को बनाए रखने के लिए जो राज्य का पालक है राज्यपाल, उसको क्या करना चाहिए जब राज्य तंत्र बिगड़ जाए, व्यवस्था हो जाए, मुख्यमंत्री माने नहीं। बहरहाल इन सब मुद्दों पर चर्चा कर रहे हैं। हमारे साथ एक नए मेहमान शामिल हुए हैं जिनका मैं परिचय करा दूं। ROMEsh BHANDARI जी हैं, पूर्व राज्यपाल उत्तर प्रदेश और पूर्व विदेश सचिव। ROMEsh BHANDARI जी, आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। इससे पहले कि बातचीत शुरू करें, एक दर्शक हमारे साथ लाइन पे हैं, एम लाला। आ, नमस्कार।
नमस्कार जी, एम लाला मेरा नाम है।
हाँ लाला जी, आप बता जी।
देखिए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और नेहरू में यही गुफ्तगू चलती रहती थी कि वो उनकी बात नहीं सुनना चाहते थे।
जी।
तो वो यही कहते थे कि आप एक रबर स्टैम्प है, एक गवर्नमेंट के हेड नहीं, एक मतलब नेशन के हेड है।
जी।
तो अगर अगर हम मतलब ये राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच में ये सक्रिय और एक्टिवनेस दिखाना चाहते हैं तो क्या है हम मतलब प्रेसिडेंट इलेक्टेड गवर्नमेंट की तरफ तो नहीं बढ़ रहे हैं?
जी, देखते हैं, ये भी अच्छा सवाल है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया लाला जी, आपने सवाल किया। भंडारी साहब, हम ये जानना चाह रहे थे कि what is the meaning of the active governor when the prime minister says in this country and the president endorse it or the vice versa you say it.
नहीं, मैं समझता हूँ ये जो कहते हैं एक्टिव, लेकिन उस एक्टिव में भी कोई एक सीमा है, वो सीमा को पार नहीं कर सकता कोई भी राज्यपाल, क्योंकि ये संविधान में भी है ना कि एड एंड एडवाइस पे राज्यपाल को चलना पड़ता है।
जी।
राज्यपाल अपनी राय दे सकता है, सुलझाव को भी कभी कुछ और भी कुछ कह सकता है, सूचना दे सकता है। ये भी आमतौर पे गुप्त तरीके से मुख्यमंत्री को बुलाया, कह दिया कि भाई मेरे विचार में ये आप कर लीजिए या ना करिए, पर निर्णय लेना आ, आ, आपका हक है। लेकिन उसके अलावा कोई राज्यपाल अगर एक्टिव भी होना चाहे, मुख्यमंत्री एकदम वापस उसको कह देगा देखिए माइंड योर ओन बिजनेस, सीधी बात है। और अगर वो कहे माइंड योर ओन बिजनेस तो क्या रहेगा राज्यपाल का रोल, पोजीशन क्या रहेगी? चंद एक मुद्दे हैं जहां राज्यपाल का विवेक होता है, और आमतौर पर जहां कहीं कोई राजनीतिक स्थिरता नहीं है, प्रॉब्लम कभी निकलता उठता ही नहीं है। मुख्यमंत्री होता है, राज्यपाल मुख्यमंत्री में तालमेल रहते हैं, सलाह मशवरा होती रहती है, वो बात सीमित रहती है। लेकिन मुश्किल तभी निकलती है जब अस्थिरता हो, तो फिर राज्यपाल के कोई विवेक आते हैं और उनको उसका विवेक विवेक जब वह फैसले करते हैं तो फिर विवाद भी विवाद भी पैदा हो जाता है। तो लेकिन मैं समझता हूँ जो एक्टिव की बात है, केवल यही हो सकती है कि वो जाएं, घूमें फिरें, आंखें खुली रखें, कान खुले रखें और उनको कुछ सूचना मिलती है, कुछ देखते हैं तो मुख्यमंत्री को सलाह दे दें कि देखिए ये ये प्रदेश के हित में होगा अगर आप इस रास्ते से चले या ये कर लें या यहाँ इस प्रदेश में मुश्किल है उसको करें। आ,
मगर ये इतना सब भी अगर होगा तो जो इलेक्टेड गवर्नमेंट, आप दोनों मेहमानों ने हमारे को कहा कि इलेक्टेड गवर्नमेंट का मैंडेट है और नॉमिनेटेड आदमी को इतना अधिकार ही नहीं है, संविधान प्रदत्त नहीं है ये चीज कि आंखें खोलने के बाद और कान खुले रखने के बाद भी मुख्यमंत्री को ये सब सलाह दी जाए।
मैं एक ही बात कहूँ, एक बात एक बार बातचीत हो रही थी ज्योति बासु जी के साथ जब वो मुख्यमंत्री थे <clears throat> तो मैंने कहा था, मैं त्रिपुरा में था, तो मैंने कहा देखिए जब मैं कभी कुछ कहीं जाता भी हूँ तो त्रिपुरा की सरकार इतराज़ करती है।
जी।
तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, मैं तो चाहता हूँ कि जो राज्यपाल है वो दौरा करे, वो जाए, और बहुत अवसर पे मुझे ये लाभ दे रहा क्योंकि राज्यपाल गए, बाहर गए, उन्होंने कुछ देखा और उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ ये चीज़ें हो रही है, इस पे ध्यान दीजिए। तो मैंने I welcome it. मतलब अगर तालमेल है ना राज्यपाल और मुख्यमंत्री में तो कोई विवाद नहीं पैदा होता, लेकिन विवाद तब पैदा हो जाता है अगर राज्यपाल चाहे कि भाई अपना दबाव डाले है मुख्यमंत्री के ऊपर, अपना दबाव डाले तुम्हें ऐसे करना है ये, या कोई पब्लिकली में कॉन्फ्रंटेशन शुरू हो जाए तो फिर विवाद शुरू हो जाता है।
हम्म जी भीष्म बाबू, आप मुझको ये बताइए, आप जिस राज्य में रहे वहां बरनाला साहब GOVERNOR थे और तमिलनाडु की बात मैं कर रहा हूं, एलटीटी के और करुणानिधि जी के रिलेशन बहुत अच्छे थे। ये रिपोर्ट रॉ ने बनाई, रिपोर्ट ने रॉ रॉ ने रिपोर्ट भी दी, लेकिन राज्यपाल ने ये अनुमोदन नहीं किया कि वो राज्य सरकार जो है उस गुप्त रिपोर्ट के आधार पर बर्खास्त कर दिया है। तो खुद GOVERNOR महोदय को जाना पड़ा, राज्य सरकार तो चली गई। तो शायद जब सक्रिय भूमिका की बात हो रही है तो राज्य के हित जो कि सर्वोपरि हैं, जो कि राज्यपाल दरकिनार करता है, मुख्यमंत्री दरकिनार करता है, शायद उसकी ओर तो इशारा नहीं है।
नहीं, वो उसकी ओर इशारा नहीं है, क्योंकि केंद्रीय सरकार के पास राज्यपाल के रिपोर्ट पर, रपट पर जो कहिए प्रेसिडेंट रूल करने का जो अधिकार है उसके अतिरिक्त भी अधिकार है।
हम्म।
राज्यपाल अगर ना भी लिखें तो केंद्र सरकार को अधिकार है प्रेसिडेंट रूल कर, करने का।
नहीं नहीं नहीं, नहीं मैं उस अधिकार की बात नहीं कर रहा हूं। मैं मैं बात कर रहा हूं कि जब ये जो सक्रिय भूमिका की बात हो रही है, जहां राज्यपाल को इस तरह की भूमिका निभानी चाहिए, जैसे नॉर्थ ईस्ट का अगर कोई राज्यपाल है या कश्मीर का राज्यपाल है, अगर वो सिक्योरिटी लैप्सेस को दरकिनार करता है which is required from him, कि सिक्योरिटी को आप रिपोर्ट करें, सेंटर को, मुख्यमंत्री को बताएं टाइम टू टाइम, तो शायद उस तरह की सक्रिय भूमिका की बात प्रधानमंत्री कर रहे हैं।
नहीं, सक्रिय भूमिका इसका नाम ही क्यों दिया जाएगा? राज्यपाल को तो अधिकार ही है, लिखना चाहिए, चाहे वो सक्रिय भूमिका उसका नाम दिया जाए या न दिया जाए, वो तो राज्यपाल का कर्तव्य है, राज्यपाल लिखेंगे।
हम्म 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 जी।
अब कोई राज्यपाल न लिखा हो अलग बात है, लेकिन राज्यपाल लिखते ही हैं और लिखेंगे।
हम्म हम्म
प्रेसिडेंट रूल इस देश में हुए हैं राज्यपाल के रिकमेंडेशंस पर भी, तो इसलिए ऑलरेडी अधिकार, इसमें तो कोई नई बात तो मुझे नजर नहीं आती।
जी जी। स्वराज जी, मैं आपसे एक बात पूछ रहा हूं कि मुझको ये बताएं कि आप देखिए तकरीबन राज्य जितने भी हैं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सब ओवरड्राफ्ट पे चल रहे हैं। मैं इकोनॉमिक कंडीशंस पे आ रहा हूं और राज्यपाल को पता भी होता है कि फजूल खर्ची कहाँ है, चीफ सेक्रेटरी बताता भी है और मुख्यमंत्री भी बताते हैं।
जी।
क्या जो फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट है, जब सक्रिय, क्योंकि जो कल की डिबेट हुई है उसमें खासतौर से केसी पंत जी ने भाषण दिया है, प्लानिंग कमीशन की बात हुई है, 2020 की बात हुई है, तो ऐसे में राज्यपाल फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज की तरफ अगर टिप्पणी करे तब?
I think it will be very proper, very proper, क्योंकि फाइनेंशियल बिल्स तो उसके पास पहले आते हैं before they are even introduced in the house. Not that he should veto them. ये ज़रूर रिपोर्ट करना चाहिए, एडवाइस करना चाहिए कि देखिए यहाँ फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि सभी इंस्टीट्यूशंस, चाहे वो स्टेट के पास जितनी मर्जी एजेंसीज हों, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है और पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस को GOVERNOR प्रिजाइड करता है और केंद्र सरकार को खबर भेजने में पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस की जो भूमिका है उसका कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। उसमें सिक्योरिटी, क्योंकि पैसा, after all money is expensive, the country is borrowing money and giving money to the states. If money is not utilized to the optimum, it is taxpayers' money, particularly Northeast या जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं, वहां पर तो सारे का सारा पैसा जो है वो केंद्र से जाता है। It is governor's responsibility to bring it to the notice of the chief minister, as also the government at the center, that see here there is a lot of mismanagement of money, and to which I think, uh, Planning Commission should attend and, uh, the government of India should attend. It's a very good area that which you have drawn the notice.
So, so, so you have found out a role model for the governor which is lacking, which is the most of.
Absolutely, absolutely. At least this part has never been attended, and this is one part hmm. Beyond security has been attended all through. But Northeast mein particularly, there is, uh, I mean, the problem of Northeast is not want of funds, but abundance of funds.
Why Northeast? You talk of Bihar, you talk of Rajasthan, you talk of Uttar Pradesh.
Abundance of funds. I mean, wherever, wherever it is, it should be brought to the notice of the financial agencies, the Planning Commission and so on.
Yeah. This, see, sir, SWARAJ KAUSHAL ji, अगर पूरे देश का हाल देखें तो सारे स्टेट लगभग लगभग ओवरड्राफ्ट की पीड़ा से गुजर रहे हैं और कई स्टेट तो ऐसे हैं उनके पास सैलरी देने के पैसे नहीं है, आंकड़े गिराने का कोई फायदा नहीं है।
I agree. I, I, I agree with this entirely. I agree with this entirely. Yeah.
तो रमेश जी, आप स्वराज जी ने एक बहुत बड़ा मुद्दा हम लोगों को दिया कि फाइनेंशियल मैटर्स में, खासतौर से मिसमैनेजमेंट में GOVERNOR को हस्तक्षेप करना चाहिए। जब GOVERNOR हस्तक्षेप इसमें करेगा तो आप, क्योंकि आप तो ब्यूरोक्रेट भी रहे हैं और राजनीतिक भी हैं इस समय, आपको लग रहा है कि चीफ सेक्रेटरी आपकी बात सुनेगा, मुख्यमंत्री आपकी बात सुनेगा, या फाइनेंशियल सेक्रेटरी आपकी बात सुनेगा?
नहीं, मुख्यमंत्री और चीफ सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी तो केवल मुख्यमंत्री की ही बात सुनेंगे।
जी।
जो राज्यपाल केवल यही कर, कह सकता है कि देखिए इस तरीका का मिसमैनेजमेंट हो रहा है, तो इस पर आप ध्यान दीजिए। मेरे ख्याल में वो तो मुख्यमंत्री जरूर एतराज़ करेगा।
हम्म
अगर अगर आप लिखेंगे कि जी आप देखिए ठीक तरीके से आप मैनेज नहीं कर रहे तो एकदम आपको आपको वापस आ जाएगी कि आपको क्या मालूम क्या मिसमैनेजमेंट हो रही है, बिल्कुल मैनेजमेंट ठीक हो रही है।
हम्म
लेकिन राज्यपाल केंद्र को ज़रूर कह सकता है, क्योंकि आखिरकार ये पैसा आ रहा है केंद्र से। अगर केंद्र को राज्यपाल कुछ कह दें कि यह मेरे मेरी राय में या मेरी समझ में, मेरी सूचना के आधार पर ये ये चीज़ें ठीक नहीं हो रही, तो फिर केंद्र फिर कदम उठा सकते हैं और वो मुद्दा उठा सकते हैं मुख्यमंत्री के साथ। ठीक रास्ता तो वही होगा, नहीं तो फिर अगर ज़्यादा दाखला देगा ना तो रिश्ता राज्यपाल और मुख्यमंत्री में बहुत खराब हो जाएगा, और एक दफे रिश्ता खराब हो जाता है तो छोटी छोटी चीज विवादित बन जाती है।
मैं एक मुद्दे पे आता हूं। शायद मुझे लगता है कि सक्रिय भूमिका की जब बात हो रही है तो राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री राज्यपाल में एक समाज सेवक तलाश रहे हैं, जो कि समाज सेवक छूट जाता है पीछे। एक व्यूअर है लाइन पे, उसके बाद हम लोग लौट करके आते हैं। हेलो, हेलो, हाँ नमस्कार, Jain TV में आपका स्वागत है।
यस यस,
बताएं, आप अपना नाम बताएंगे? हेलो
मैं ए के डे बोल रहा हूँ।
डे साहब, बताएं क्या सवाल है आपका?
ऐसा है कि मेरा दुर्भाग्य है कि हम अभी भी गुलामी के मेंटेलिटी को छोड़ना नहीं चाहते।
जी जी।
ब्रिटिश सिस्टम के अंदर जो गवर्नेंस हम लोगों का था कि प्रेसिडेंट भी रबर स्टैंप है, GOVERNOR भी more or less were acting as a spy,
हम्म
जिससे कि उनको खबर रहे, उनका राज बना रहे।
जी।
अब तो हम लोग फेडरल सिस्टम है, GOVERNOR की कोई जरूरत नहीं है। डायरेक्ट कांटेक्ट सेंटर का और स्टेट से हो और हित में जो भी काम हो देश के और वहाँ के जो राज्य है उसके लिए काम करना चाहिए।
जी।
I don't think there is any relevance for governor at this stage.
धन्यवाद, आपने बहुत बढ़िया मुद्दा दिया कि राज्यपाल के पद को ही समाप्त कर देना चाहिए ताकि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री जो समाज सेवक तलाश रहे हैं सक्रिय वो मुद्दा ही खत्म हो जाए। BHISM NARAIN SINGH.
हाँ जी हाँ, तो अगर प्रोएक्टिव के जो जिसकी चर्चा हम लोग कर रहे हैं, हाँ तो नहीं, वो तो हम बताएँगे कि जरूर रहना चाहिए, लेकिन अगर प्रोएक्टिव वाला कहीं राज्यपाल जी के दिमाग में चला गया तो, तो अंतोगत्वा इस पद को समाप्त ही करना पड़ेगा, क्योंकि राज्यपाल की भूमिका है।
नहीं नहीं, जैसे डे साहब ने कहा कि राज्यपाल का पद ही खत्म हो जाना चाहिए। जी जी,
हमारे, हमारे इस पर बहुत कंस्टिट्यूएंट असेंबली में डिबेट हुआ है कि इस ऑफिस को रखा जाए या नहीं रखा जाए। अंतोगत्वा जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे, इंटेलेक्चुअल्स थे उस वक्त के, वो सेल्फलेस लोग थे, फ्रीडम स्ट्रगल के प्रोडक्ट थे और बड़ी जी अब तो हम उस वक्त ही की बात कर रहे हैं और उस वक्त ये संविधान बना है तीन बरस के मंथन के बाद।
उस वक्त के लोग सेल्फलेस लोग थे, आज के नहीं है। जी,
उसमें क्यों ये पद रखा गया? पद इसलिए रखा गया कि ये हमारा, हमारे, हमारे देश में डाइवर्सिटीज है और स्टेट में भी सब में डाइवर्सिटीज है, समझ लें। केंद्र को इसीलिए केंद्र की तरफ संविधान में फेडरल स्ट्रक्चर रहते हुए भी टिल्ट है सेंटर की तरफ जरा सा, तो एजेंट उनको नहीं चाहिए या स्पाई नहीं चाहिए जैसा वो कह रहे थे, एक वाइटल लिंक भी चाहिए कि जो, कि जो केंद्र और राज्य के बीच में तालमेल कम से कम बनने में, जैसे मुख्यमंत्री और राज्यपाल में तालमेल रहना चाहिए, केंद्र और राज्य में भी तालमेल, तालमेल रहे, उसकी भी भूमिका वो अदा करें।
शॉक ऑब्जर्वर के चाहिए।
जो सवाल आपने पहले किया था वो फाइनेंशियल पावर के बारे में, वो बात सही है कि उसमें राज्यपाल को अधिकार देना चाहिए। हम हर एक राज्यपाल प्रति माह एक प्रतिवेदन भेजते हैं राष्ट्रपति को, जिसकी प्रतिलिपि प्रधानमंत्री को, उपराष्ट्रपति को और गृह मंत्री को भी जाता है। उसमें सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर की चर्चा नहीं होती है, सारी बातों की चर्चा करके रिपोर्ट आता है। और भंडारी जी ने बहुत ही सही कहा, आपने भी, कौशल जी ने भी बहुत सही, सही कहा कि वो दायरा है जिसको वो अपने रिपोर्ट में काफी जाहिर करेंगे, और जब जाहिर करेंगे तो राष्ट्रपति जी भी भेज देंगे अंतोगत्वा प्रधानमंत्री जी के जरिए संबंध मंत्रालय, मंत्रालय को, और प्रधानमंत्री जी का, का भी ध्यान जाएगा, गृह मंत्री जी का भी जाएगा, उपराष्ट्रपति भी वहां भेजेंगे। तो वो फाइनेंशियल जो मिसमैनेजमेंट है उस, उ, उसको ठीक करने में एक निष्पक्ष विचार उनको मिलेगा, जिससे वो राज्य सरकार से बात कर सकते हैं।
ये बात तो बिल्कुल ठीक है, मैं लेकिन दूसरे मुद्दे पे आ रहा था कौशल जी। मैं बात कर रहा था कि जो एक और महत्वपूर्ण मुद्दा है, उस समाज सेवक वाले मुद्दे पे मैं बाद में आऊँगा। राज्यपाल जो है, लगभग जो राज्य के सारे विश्वविद्यालय होते हैं उनका कुलपति होता है, है ना।
जी
और जब सक्रिय भूमिका की बात हो रही है, मैं क्षेत्र की बात कर रहा हूं अभी, मैं क्षेत्र पे आ रहा हूं कि कहां कहां सक्रिय भूमिका हो सकती है। एक तो आपने फाइनेंशियल मैटर में माना, राज्य के तमाम विश्वविद्यालय जितने हैं वो पूरे देश में कहीं ना कहीं मिसमैनेजमेंट का शिकार है।
जी जी
आप वाइस चांसलर नियुक्त करते हैं, प्रोफेसर्स नियुक्त करते हैं, राज्यपाल की सहमति से होते हैं और उसमें मुख्यमंत्री की कोई बहुत बड़ी भूमिका नहीं होती। तो जब प्रधानमंत्री या राज्यपाल कह रहे हैं, राष्ट्रपति कह रहे हैं कि सक्रिय GOVERNOR होना चाहिए, तो कम से कम राज्यपाल विश्वविद्यालयों की दशा और दिशा सुधारने का काम तो कर ही सकते हैं।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। और पहली बात तो मैं ये कह दूं कि बहुत अच्छा है कि डे सवाल, डे साहब का ये जो सवाल है मुझे उस समय नहीं फेस करना पड़ा जब मैं स्वयं राज्यपाल था, और आज इस मुझे नौ साल हो गए हैं उस पोजीशन से बाहर आए, बल्कि दस साल।
जी।
तो आज ये प्रश्न पूछा गया तो मैं बहुत उसे निष्पक्ष ढंग से जवाब दे सकता हूँ। जहाँ तक ये यूनिवर्सिटीज़ में रोल की बात है, इसमें मेरे ख्याल में राज्य सरकारों का बहुत ही सीमित रोल होना चाहिए। आज जो ट्रेजेडी है यूनिवर्सिटी एजुकेशन की, उसमें लोकल इंटरफेरेंस की वजह से द इंस्टीट्यूशंस हैव डिटीरियोरेटेड। ऐसी बहुत सी स्टेट्स में है, because it all depends on the particular legislation कि वो वाइस चांसलर्स की अपॉइंटमेंट किस प्रोसेस से करना पड़ चाहती है। कई जगह ऐसा है जैसे हरियाणा में कि एक पैनल भेज दिया जाता है, उसमें से सिलेक्शन होता है। कई जगह स्टेट का रोल नहीं है। मैं समझता हूं कि ये जो एरिया है इसमें तो कम से कम राज्य सरकार का कोई दखल नहीं होना चाहिए। जितनी दुर्दशा है आज विश्वविद्यालयों की, इसमें तो केवल राज्यपाल और यूजीसी की बातचीत से ही अपॉइंटमेंट्स होनी चाहिए।
रोमेश जी।
मेरा तो <clears throat> बहुत अनुभव है इसमें, क्योंकि उत्तर प्रदेश में अठारह विश्वविद्यालय थे, उनका एज एज GOVERNOR मैं चांसलर था।
जी।
तो आ, मेरे तो निर्णय यही था कि ये विवेक केवल राज्यपाल का है। अलबत्ता एक राज्यपालों की कमेटी भी बैठाई गई थी और हम मैं उसका एक सदस्य था, हमने रिपोर्ट भी भेजी।
जी।
आ, हमारे मानने में ये है कि जो ये विवेक है राज्यपाल का, अगर इसमें चुनी हुई सरकार का कुछ भी दाखला होता है तो यूनिवर्सिटीज़ में पॉलिटिक्स आ जाती है। जो मुख्यमंत्री है वो पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ही अपने रिकमेंडेशन देगा। राज्यपाल का अधिकार होता है नियुक्ति करने का। एक सर्च कमेटी बैठाई जाती है जिसमें एक सदस्य होता है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन का भी। वो पैनल भेजते हैं, आमतौर पे तीन का पैनल आता है, सबसे बेहतरीन लोगों की कुछ याद है।
भंडारी साहब, मैं दूसरी बात कर रहा हूं, मैं फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट की यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूं और एजुकेशन मिसमैनेजमेंट की बात कर रहा हूं।
अब अब बात सुनिए ना, तो फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट हो जाती है जब आपके पॉलिटिकली मोटिवेटेड वाइस चांसलर्स होते हैं। अगर कोई अच्छा ठीक वाइस चांसलर हो तो पॉलिटिकल मिसमैनेजमेंट रोकी, ये फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट रोकी जा सकती है। अलबत्ता मैं समझता हूं एक्टिव राज्यपाल यूनिवर्सिटीज में सबसे ज्यादा ध्यान देता है। मैंने बहुत ध्यान दिया था और इसीलिए बहुत ही सुधार आया था काफी यूनिवर्सिटीज में।
चलिए, आप ये मानते हैं अभी कि अगर राज्यपाल, सारे राज्यपाल, हाँ, अगर जो प्रधानमंत्री ने कहा और जो राष्ट्रपति ने कहा सिर्फ इस क्षेत्र में सक्रिय भूमिका निभाए तो काफी सुधार हो सकता है।
बहुत बड़ी भूमिका होगी, बहुत अच्छी चीज होगी।
जी, हम लोग लौट करके आते हैं एक छोटे से ब्रेक के, जी, एक छोटे से ब्रेक के बाद लौट करके आएंगे और विस्तार से चर्चा करेंगे कि राज्यपालों की सक्रिय भूमिका के और क्षेत्र क्या हो सकते हैं।
हाँ, लेकिन इसमें दिक्कत आ गई, आगे बताऊंगा मैं।
हमारा नंबर है दो चार एक शून्य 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 एक, दो चार एक शून्य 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 तीन। छोटे से ब्रेक के बाद।
घटना चक्र के सह प्रायोजक एमडीएच मसाले।
असली मसाले MDH, MDH।
नए पाउच में बंद MDH मसाले जो सबकी पसंद।
MDH, MDH, MDH. दाम वाजबी, क्वालिटी वही एकदम सही।
असली मसाले सच सच MDH।
हल्दी मिर्च धनिया पाउच में।
जब विंटर्स में ड्राई स्किन करे परेशान, तब अयूर हर्बल कोल्ड क्रीम एक संपूर्ण समाधान। ये त्वचा की गहराई तक जाके रूखापन दूर करे। यही तो है असली कोल्ड क्रीम की पहचान। स्किन को बनाए baby soft. Ayur herbal cold cream enriched with aloe vera. त्वचा ऐसी कि प्यार हो जाए। Ayur herbal cold cream.
Once a rag picker, now she has a book in her hands. Life was a constant struggle. Now she is confident of her future. A small step was a big effort. Now he's ready for the walk of life. Unloved and uncared for, now they take life easy. Concern India Foundation strives to give them a better future. Only you can help make it possible.
सब्जी तवा फ्राई, भरवा मसालेदार।
MDH का नया तवा फ्राई मसाला, सब्जी में भरा या ऊपर लगाया, MDH तवा फ्राई मसाला।
छोड़ूंगा नहीं।
मसाले सच सच MDH, MDH।
प्रण से प्रयास, प्रयत्न से विश्वास, विश्वास से संभव।
कर दिखाए लगन ऐसी ऐसी जैसे भक्ति, भक्ति से है शुद्धता, शुद्धता से शक्ति।
राजधानी बेसन, शक्ति शुद्धता की।
घटना चक्र में घटना चक्र में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग चर्चा कर रहे हैं राज्यपालों की सक्रिय भूमिका के बारे में। अभी तक हमारे मेहमानों के बीच में दो मुद्दों पर सहमति हुई है कि वित्तीय अनियमितताओं के मामले में राज्यपाल हस्तक्षेप कर सकते हैं और अगर सारे राज्यपाल मिल जाएं तो विश्वविद्यालयों में जो शिक्षा में अव्यवस्था है कम से कम वो तो दूर हो ही सकती है। इसका मतलब प्रधानमंत्री जब सक्रिय भूमिका की बात कर रहे हैं तो उनके दबे छिपे मन में कहीं ना कहीं ये बात है कि ये समाज सेवक काम नहीं कर रहा है। हमारे बीच में मेहमान शामिल हैं SWARaj KAUSHAL जी और BHISM NARAIN SINGH जी और ROMESH BHANDARI जी। मैं भीष्म बाबू आपके पास समाज सेवक राज्यपाल देश तलाश रहा है। दस लाख रुपए साल का शायद बजट है एक राज्यपाल का, डिपेंड करता है राज्य, हाँ जी ज्यादा।
ज्यादा
लेकिन मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको देता हूं। एक राज्यपाल का मैं आइटनरी एज ए रिपोर्टर जब था Print में, तो मैंने एक राज्यपाल की आइटनरी पढ़ी कि his excellency will drive from Chandigarh at seven in the morning, will reach at Ambala at seven forty, will have breakfast and have rest, then his excellency will move, वो चलेंगे, फिर वो आएंगे करनाल, करनाल में his excellency का खाना होगा, फिर his excellency lunch करेंगे, और करते करते चंडीगढ़ के पूरे रूट से his excellency शाम तक सूरजकुंड पहुंचते हैं। सात मतलब लगभग लगभग 300 किलोमीटर का रास्ता 12 घंटे में his excellency का तय होता है। मैं his excellency का नाम नहीं ले रहा हूं। और ये बाकायदा नियम था उस एक्सीलेंसी का जब भी चलते थे। एक राज्य का राज्यपाल 300 किलोमीटर का डिस्टेंस सिर्फ हाईवे पे रहे, कोई डीसी की मीटिंग नहीं है, सिर्फ लंच, टी, स्नैक्स और रेस्ट। ये किस तरह की भूमिका हम देख रहे हैं?
नहीं तो राज्यपाल राज्यपाल हर राज्यपाल एक ही तरह के नहीं हो सकते ना। एक एक के मिसाल लेकर के अब सारे को एक यार्डस्टिक से आप न देखें ना।
मैं अभी अब, अभी दूसरे दूसरे राज्यपाल के
ये हम ये हम ये हम ये हम मानते हैं कि लोकतंत्र है, एक मिसाल को उसी मिसाल को आप लोग ज्यादा हाईलाइट करते हैं, लेकिन सारे और अच्छे राज्यपाल जो चंडीगढ़ से चले और सीधे दिल्ली पहुंच जाते हैं उनका तो आपने कभी जिक्र नहीं किया।
जी। जी। जी।
एक राज्यपाल की सिर्फ चर्चा हुई।
जी।
देखिए, राज्यपाल, अधिकतर राज्यपाल अपनी भूमिका को समझते हैं। असली जो कमी है, मुझे ये इस बात की अपेक्षा थी कि प्रधानमंत्री जी जब अपना विचार देंगे तो उनके पास अब सिर्फ सरकारिया कमीशन का ही रिपोर्ट नहीं था, अब जो ये जो कॉन्स्टिट्यूशन रिव्यू कमेटी बनी थी जिसके एक चीफ जस्टिस, भूतपूर्व चीफ जस्टिस अध्यक्ष थे और कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट उसके मेंबर थे, उनकी सिफारिश उनके सामने है इस वक्त। वो ऐलान करते कि राज्यपाल का जो पांच बरस का टेन्योर हो वह अक्षुण्ण रहेगा। तो पहला जो इनसिक्योरिटी का की भावना राज्यपालों में उसी दिन समाप्त। तब वो राज्यपाल रचनात्मक भूमिका अदा करने में की जो बात है उसमें सक्रिय हो जाएंगे।
नहीं तो आपको लगता है कि देश के राज्यपाल भयभीत रहते हैं?
अब जरा एक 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 नहीं, भयभीत नहीं, एक एक एक, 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 एक वातावरण तो रहता है।
जी।
लेकिन मैं दूसरी बात दूसरी बात ये कि संविधान के निर्माताओं ने प्रोसीडिंग आप पढ़ें कि किस तरह के राज्यपाल नियुक्त हों, ये भी उसमें है संविधान के प्रोसीडिंग में। मैन ऑफ एमिनेंस, क्योंकि बहुत मर्यादित जगह है तो उतना ही मर्यादित व्यक्ति को उस पर बैठाएंगे आप ना। मर्यादित पद है, तीन ही पद ऊपर है राज्यपाल से, प्रधानमंत्री का, उपराष्ट्रपति का और राष्ट्रपति का। राज्यपाल सिर्फ इन्हीं तीनों को रिसीव करने एयरपोर्ट जाते हैं, बाकी किसी को नहीं। तो आपको देखना चाहिए ना कि हम एमिनेंट आदमी को अपॉइंट कर रहे हैं कि नहीं, एबुल आदमी को कर रहे हैं कि नहीं, कॉम्पिटेंट आदमी को कर रहे हैं कि नहीं, इंटेग्रिटी वाले को कर नहीं, यही मापदंड होना चाहिए। अगर इन सब चीजों के बारे में अगर कुछ चर्चा होती प्रधानमंत्री जी के द्वारा, तो मैं आज बहुत प्रसन्न होकर आपके सामने अपना विचार देता कि हाँ ये हुआ कि उनके सामने रिपोर्ट है, ए, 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 उसका क्या नाम है, कॉन्स्टिट्यूशनल रिव्यू कमेटी का, और ये प्रधानमंत्री रियली माने रखते हैं कि इन्होंने ही बनाया उसको, इसकी समिति को। जैसे उन्हें प्रवासी भारतीयों ने कहा डुअल डुअल सिटीजनशिप, ठीक है थोड़े ही माने में, लेकिन एक रिपोर्ट उनके सामने था, रिपोर्ट के आधार पर उन्होंने कहा। ये रिपोर्ट तो बिल्कुल उनके उन्हीं का बनाया हुआ कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट लोगों का है, इसके बारे में तो कुछ हुआ नहीं। तो आप आप
बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मुद्दा आपने उठाया। मैं SWARaj KAUSHAL जी आपसे पूछता हूं, जो भीष्म बाबू ने कहा, आप उससे सहमत हैं?
मैं इसमें कुछ जोड़ना चाहूंगा।
जी।
मेरी आंखों में बिल्कुल साफ है कि प्रदेश का राजा कौन है। GOVERNOR की भूमिका क्या है? GOVERNOR एक राज ऋषि की तरह उस राज्य में रहता है और उसे राजा की भूमिका अदा करनी भी नहीं चाहिए, मगर उसे राय देते रहना चाहिए। मगर राज ऋषि को कभी भी देश निकाला हो सकता है। राज ऋषि चुना कैसे जाए और राज ऋषि निकाला कैसे जाए, इन दोनों मुद्दों के ऊपर कुछ अवश्य कुछ कहना चाहिए था।
जी।
और जब तक ये कोई सिक्योरिटी नहीं है, इसमें कोई इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल रोल अदा करना एक एकेडमिक डिस्कशन तो हो सकती है, अदरवाइज एनीबडी can be.
आप ये मानते हैं कि राज्यपाल उस कैदी की तरह रहता है जिसकी गर्दन पे 24 घंटे तलवार लटकी रहती है और और
जो महसूस करता है
टेन्योर सिक्योर नहीं
वो
वो ऐसा ही महसूस
है,
वो वो एक्ट नहीं कर सकता?
करता हो।
टेन्योर सिक्योर नहीं है,
क्यों क्यों रमेश जी?
ये, ये तो बिल्कुल होता रहा है।
अरे इन
कभी कभी परिवर्तन हुआ केंद्र में, सारे सारे राज्यपालों को साफ कर दिया गया। ये मैं BHISM
बताया।
कैसे
नारायण जी से बिल्कुल सहमत हूँ। अगर आप चाहते हो कि कोई स्वतंत्र राज्यपाल हो, सिक्योरिटी हो, इंडिपेंडेंस हो, तो फिर उसका पांच ईयर का, पांच साल का टेन्योर होना चाहिए। वो एक तो ये बात है, वो तो चुने जाएंगे तो बात है ही, वो तो अहम मुद्दा है, पर उस पर कोई पालन नहीं करेगा।
और उससे पहले कैसे चुने जाएं, ये बहुत अहम मुद्दा है।
अहम मुद्दा बिल्कुल है।
नहीं, क्योंकि जब आप राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मतलब कैडर के लोग GOVERNOR बनाएंगे तो फिर आप एमिनेंस और एबिलिटी कहाँ ढूंढेंगे?
अच्छा नहीं, आप, आप, आप नहीं नहीं नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं, क्या ये ये कैसे कह सकते हैं?
नहीं, उनमें भी एबिलिटी है, देखिए बहुत एमिनेंट लोग भी हैं और सब एमिनेंट नहीं भी हैं।
बिल्कुल नहीं। एमिनेंट लोग करते हैं समाज सेवा। हाँ नहीं, मैं उस समय एक और कुछ कहना चाहता हूं। एक तो मुद्दा है टेन्योर का, पांच साल का, उससे मैं सहमत हूं। अगर समाज सेवक की बात की आती है तो एक प्रस्ताव था जो मैं राज्यपाल था कि जैसे हर एक एमपी को और और विधायक को आप फंड देते हैं, डेवलपमेंट फंड, तो राज्यपाल को भी क्यों ना कोई फंड दिया जाए फॉर डेवलपमेंट फॉर समाज सेवा।
हाँ। जी।
अगर आप फंड दें उसको, वो फिर समाज सेवा के लिए इस्तेमाल कर सकता है। ये तुरंत उसका फैसला हुआ था, जवाब आया था कि ये हो नहीं सकता, ये राज्यपाल की सीमाओं से बाहर है।
हम्म
तो आप समाज सेवा कैसे करोगे अगर आपके पास कोई कोष ही नहीं है? आज जो विवेकाधीन कोष है वो तो सब राज्यपालों को होता है, लेकिन वो समाज सेवा के लिए नहीं होता, वो लगभग होता है किसी इधर उधर करने का, कोई गरीब आ जाए उसको थोड़ा दे दिया, कुछ ऐसे करे, और नॉर्थ ईस्ट में तो शायद और मतलबों के लिए होता है, कोई दूसरे दूसरे प्रदेशों में केवल ये छोटी मोटी चीज़ों के लिए होता है।
जी।
कोई आ जाता है लाचार लावारिस, उसको कुछ पैसा दे दिया, किसी को पाँच हज़ार दे दिया, किसी के लिए कोई दवाई नहीं मिल रही, कुछ दे दिया, उसको ज़्यादा नहीं मतलब रखता।
जी जी, हम लोग आते हैं रमेश जी, एक दर्शक हमारे साथ लाइन पे है। हेलो, हेलो, हाँ नमस्कार ji ji
Yes. Uh, namaskar ji. You see, uh, really I am getting very interested.
Ji
The topic is very important that uh, proactivity is desired as stressed upon by the Prime Minister.
या या
But uh, the whole thing which you are discussing is could be of no avail till some unique endowment in constitutional authority if is given to the governor and the president, he cannot exercise his right will to prevail upon under the existing diversified uh, conditions getting worse through many factors as this fractured, uh, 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 you see, uh, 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 by the people uh, uh, mandate given uh, uh, in the existing conditions, until and unless, I mean to say, some constitutional powers should be, uh, should be restored uh, to the governor uh, uh, so that which had which was provided earlier when Mrs.
ji जी, आप आपने कह दिया ये बात, आ, आप आप ji
Gandhi uh, got off and cut off all the powerful wings of the uh, president, and what the governor could get, uh, what we could expect the proactivity.
जी धन्यवाद आपका, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत लंबा कर दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
He, and
लौट करके आएंगे हम लोग, एक छोटे से ब्रेक के बाद लौट करके आएंगे, लेकिन बातचीत के अंतिम हिस्से में आपके पास कोई सवाल है जो कि हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि राज्यपाल की एक समाज सेवक की क्या भूमिका हो सकती है, क्या राज्यपाल एक समाज सेवक के रूप में तब्दील हो सकता है और सक्रिय भूमिका निभा सकता है कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में रह करके? एक छोटे से ब्रेक के बाद।
घटना चक्र के सह प्रायोजक एमडीएच मसाले।
असली मसाले MDH, MDH.
MDH रूह अगरबत्ती की सुगंध हो भगवान सचमुच प्रसन्न। MDH रूह।
Once a rag picker, now she has a book in her hands. Life was a constant struggle. Now she is confident of her future. A small step was a big effort. Now he's ready for the walk of life. Unloved and uncared for, now they take life easy. Concern India Foundation strives to give them a better future. Only you can help make it possible.
असली मसाले सच सच MDH MDH. तड़के वाली हरी हरी मिर्च है लाल लाल लज्जत से भरी बरसों से जाची परखी
एमडीएच की देगी मिर्च,
देगी मिर्च का तड़का, अंग अंग फड़का।
एमडीएच की देगी मिर्च।
जब विंटर्स में ड्राई स्किन करे परेशान, तब आयुर हर्बल कोल्ड क्रीम एक संपूर्ण समाधान। ये त्वचा की गहराई तक जाके रूखापन दूर करे। यही तो है असली कोल्ड क्रीम की पहचान। स्किन को बनाए baby soft. Ayur herbal cold cream enriched with aloe vera. त्वचा ऐसी कि प्यार हो जाए। आयुर हर्बल कोल्ड क्रीम।
प्रण से प्रयास, प्रयत्न से विश्वास, विश्वास से संभव।
कर दिखाए लगन ऐसी ऐसी जैसे भक्ति, भक्ति से है शुद्धता, शुद्धता से शक्ति।
राजधानी बेसन, शक्ति शुद्धता की।
घटनाचक्र में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग राज्यपालों की सक्रिय भूमिका पर चर्चा कर रहे हैं। बातचीत के इस दौर में जानने की कोशिश करेंगे कि क्या राज्यपाल स्वयं सेवक की भूमिका यानी कि समाज सेवक की भूमिका निभा सकता है या नहीं। बातचीत में हमारे साथ शामिल हैं SWARAJ KAUSHAL जी, ROMESH BHANDARI जी और BHISM NARAIN SINGH जी। SWARAJ KAUSHAL जी, मैं आप ही से बातचीत का ये दौर शुरू करता हूं। मैं ये जानना चाह रहा हूं कि देखिए, राज्यपाल, आपने कहा संविधान की मर्यादा नहीं तोड़नी है, डेमोक्रेटिक यानी लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार के और आपके बीच में जो कच्चा धागा है उसको नहीं तोड़ना है, लेकिन उसके अलावा सिर्फ इसी पशुपेश में रह करके आपके धागा टूट नहीं जाए, संविधान की रक्षा भंग ना हो जाए, आप GOVERNOR कोई भूमिका ही नहीं तलाश कर पाता अपनी पांच साल के अंदर या चार साल के अंदर या दो साल के अंदर। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि GOVERNOR एक समाज सेवक के रूप में तब्दील हो जाए और जो चोगा है महामहिम का वो उतर जाए और आम आदमी में अगर सम्मिलित होकर के दौरा किया जाए, जिलावार अधिकारियों से मिला जाए, अस्पतालों में जाया जाए, विश्वविद्यालयों में जाया जाए, तो मुझे लगता है पचास प्रतिशत बिना किसी सक्रिय हस्तक्षेप के पचास प्रतिशत समस्याएं तो हल हो सकती हैं।
हाँ, आपकी बात बिल्कुल सही है त्यागी जी। अगर मुख्यमंत्री इसके लिए तैयार हो जाएं और इसको हस्तक्षेप नहीं माने कि आपका राजभवन के अंदर रोल है या आपका एक सन्यासी के रूप में जगह-जगह घूमने का रोल है, अगर इसके लिए मुख्यमंत्री तैयार हो जाएं तो ये बड़ा अच्छा विचार है। मगर अभी मुझे लगता है कि इसके ऊपर कोई ज़्यादा संभावना नहीं है।
नहीं, आपने जब कहा मुख्यमंत्री तैयार हो जाए, इसका मतलब मुख्यमंत्री ये भी पसंद नहीं करते कि राज्यपाल कहीं घूमने जाए। इसका मतलब राज्यपाल क्या कूपमंडूक बन के रहते हैं?
कूपमंडूक नहीं, मगर अगर वो, वो एनएसएस वॉलंटियर का रोल अदा करने लगेंगे तो मुख्यमंत्री को स्वयं चिंता होना बहुत स्वाभाविक है।
नहीं, चिंता किस बात की, क्योंकि मुख्य GOVERNOR तो दूसरे राज्य से आया हुआ होता है।
देखिए, जो रोल चीफ मिनिस्टर का है, जो रोल मिनिस्टर का है, जो एमएलए का है, जो पंचायत का है, उनमें से किसी का रोल GOVERNOR को अस्यूम करना शोभा भी नहीं देता। और अगर वो अस्यूम करता है तो स्टेट का कंसर्न तो बड़ा जेन्युइन है।
नहीं, भंडारी जी ने जैसे कहा घूमो, आँख कान खुले रखो, तो शायद घूमने और आँख कान खुले रखने से ही सारी चीजें दुरुस्त हो सकती हैं।
वो होता है और सभी लोग ऐसा करते हैं, आँख भी खुली रखते हैं, कान भी खुले रखते हैं,
मैं एक मिसाल आपको दे दूँ।
जी
सीमित तौर पे घूमते हैं, मगर एक वॉलंटियर के तौर पर घूमना शायद मुख्यमंत्री को पसंद नहीं आए और ये GOVERNOR का मैंडेट भी नहीं।
नहीं तो फिर महामहिम कैसे सक्रिय सक्रिय राज्यपाल ढूंढा है?
नहीं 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 चलता है, देखिए सक्रिय राज्यपाल ये यहाँ पर दोनों व्यक्ति भी वही वैसे वही किए होंगे। मैं मिसाल दूँ आपको दो मुख्यमंत्रियों का, क्योंकि ये दोनों मुख्यमंत्री को देश भी जानता है। पीके महंता जब चीफ मिनिस्टर बने, शिक्षित थे, लेकिन असेंबली के भी मेंबर नहीं रहे कभी, चीफ मिनिस्टर बने, एजुकेशन किए छह साल, एंटी एस्टेब्लिशमेंट एटीट्यूड था। अब सोचे कि वहाँ पर GOVERNOR की, की कितनी जवाबदेही आती। लेकिन दोनों में, जैसा भंडारी जी ने शुरू में कहा था या कौशल जी ने भी कहा, दोनों में कॉर्डियल रिलेशन होना चाहिए, ये आवश्यक है। यही संविधान इन विशेष भी करता है। जब ही ये चीफ मिनिस्टर बने, सबसे पहला काम, क्योंकि ये एजीपी का बनबे किया इस पॉइंट पर, असम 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 लेकर के रीजनल पार्टी, पहला काम उनका एक बोर्ड था शिक्षा का, सेबा सर्कुलर के नाम से मशहूर हुआ।
जी।
से, सेबा सर्कुलर शिक्षा मंत्री ने इशू करवा दिया कि बराक वैली में जहाँ बंगालियों का ज्यादा पॉपुलेशन है, दूसरे जो असामीज का पॉपुलेशन ज्यादा नहीं, वहाँ भी असामीज कंपलसरी हो जाए। आते ही इस बात उसके बैकग्राउंड को जाने बिना कि लाल बहादुर शास्त्री जी को एक दफे पंचायती करनी पड़ी थी उन्नीस सौ बासठ में, क्योंकि ये आग लगने वाला ये विषय है, लेकिन सेबा सर्कुलर चला गया और आग लगना शुरू हो गया।
जी।
इनके गवर्नमेंट आते ही, माने राज्यपाल की गवर्नमेंट आते ही, माही गवर्नमेंट को राज्यपाल कहता है, मैंने मुख्यमंत्री को चाय पर बुलाया राजभवन में आसाम। महंता जी भी सुन रहे होंगे, मेरी बहुत इज्जत की और मेरी बहुत बात सुने, मुझे कहने में बिल्कुल संकोच नहीं है। मैंने समझाया कि आप एक तो इतनी बड़ी लड़ाई लड़के छह साल के बाद सत्ता में आए हैं, कितनी उम्मीदें हैं लोगों के विकास की, क्योंकि जब तक आप लड़ते रहे लॉ एंड ऑर्डर पर सारी गवर्नमेंट की मशीनरी लगी रही, कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ। अगर ये ये प्रायोरिटी आपकी है तो कैसे काम चलना है। लेकिन ये पढ़ लीजिए, लाल बहादुर शास्त्री जी इसकी पंचायती कर चुके हैं। आप ये कहाँ से ये ये कैसे ये, ये कहाँ से किसने आप लोगों को सलाह दिया? महंता जी ने कहा मैं कल शिक्षा मंत्री को भी लेकर आ रहा हूँ। वृंदावन गोस्वामी शिक्षा मंत्री थे।
वो भी उनके साथ आए। उसके बाद हमने कहा दोनों में से अब कोई नहीं जाएंगे आप लोग। ललित राजखोवा जो शिक्षा मंत्री भी नहीं है, वो जाए कछार, वहां जाकर के और वहां पे वो ऐलान करें कि अब सस्पेंड हो गया। ये बात उन्होंने मानी और सस्पेंड हुआ। कछार में आग लगने से बचा। राज्यपाल की बड़ी भारी भारी भूमिका है। कितना मिसाल हम लोग, जयललिता जी की बात, अब यूनिवर्सिटी की बात कहिए ना,
नहीं नहीं, मैं मैं, मैं ROMEsh BHANDARI जी से सुनूं जरा, मैं समाज सेवक का, क्योंकि ROMEsh BHANDARI जी पे तो तमाम तरह के आरोप लगते रहे।
हर व्यक्ति देखिए जो समाज सेवक, समाज, समाज सेवक की बात कर रहे हैं ना, तो मैं इसको स्पष्ट करना चाहता हूं कि लोकतंत्र में राष्ट्रपति से लेकर के नीचे तक हर व्यक्ति समाज सेवक है।
<laughs> जी, पर समाज तो बिगड़ रहा है ना जी, वित्तीय व्यवस्था बिगड़ जाती है, विश्वविद्यालय बीमार है, अस्पताल बीमार है।
तो वो तो उसका तो उसको तो डिस्कस हम लोगों ने किया कि उसको भी राज्यपाल क्या कर सकते हैं, वो तो डिस्कस किया हमने।
मैं वही कह वही कह रहा हूं कि जो जो एक पतला सा धागा है कि लोकतंत्र के दायरे में रहा जाए, पर्दा है, और राज्यपाल अपनी भूमिका भी करे, शायद प्रधानमंत्री का इशारा उसी ओर है रमेश जी।
नहीं नहीं, देखिए <clears throat> मैं भी बहुत दौरे करता था, दूर दराज इलाकों में जाता था।
जी
जब मैं त्रिपुरा में था, यूपी यूपी की बात छोड़िए, वापस आकर मैं अपनी रिपोर्ट जरूर भेजता था मुख्यमंत्री को, वो उसका उस पर ध्यान देते थे।
जी
पर ये बात कि अगर समाज सेवा करें, वो ज़्यादा दौरे करें, वो सारे आदि समस्या हल हो जाएगी, ये बिल्कुल गलत है। ये वो जा सकते हैं, अपनी अपनी राय दे सकते हैं, सूचना दे सकते हैं। मुख्यमंत्री कितना उसको स्वागत करें, कबूल करें, उसके बाद चले ना चले, ये मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी होती है। उसके अलावा और कुछ नहीं हो सकता। उससे ज़्यादा कुछ होगा तो जो आज की संविधान है उसके दायरे से बाहर होगा, और कोई भी उसके दायरे से बाहर जाएगा तो एकदम चमाटा लगेगा उसको। है, सीधी बात है।
जी तो बात सीधा सीधा सही है कि संविधान के दायरे से बाहर राज्यपाल की कोई भूमिका नहीं।
नहीं, असेंबली है, अकाउंटेबल है गवर्नमेंट असेंबली का, पीपल ऑफ the state
जी
और एक बहुत इंपॉर्टेंट
जी
अकाउंटेबल है।
एस्पेक्ट है कि ऑपोजिशन की तरफ राज्यपाल की क्या जिम्मेदारी है, क्योंकि कई समझौते हुए जहां पर लोगों ने वेपन्स छोड़े, जैसे एमएनएफ ने मिजोरम में छोड़े, अब वो विपक्ष में बैठे हैं, अगर उनकी सुनवाई अगर राज्यपाल भी नहीं करेगा तो वो
जी
कौन करेगा?
कहाँ जाएंगे? So when a leader of opposition asks for an appointment, the rule should be, at least this is what I followed like law, it's never to be refused.
Never, why should, why is
नहीं, that's right.
Never to
लेकिन ए, एक
that?
be refused.
Romesh जी मैं पूछना चाहता हूं, राज्यपाल जी कई बार आंध्र प्रदेश में हुआ, रामलाल जी ने किया, मुख्यमंत्री बर्खास्त कर दिया, जो वर्तमान मुख्यमंत्री थे उनकी मेजोरिटी थी, आपने भी एक दिन का मुख्यमंत्री बनाया, और आ, ये गणित मुझको नहीं समझ में आता कि राज्यपाल एकदम जो आप कह रहे हैं कि संविधान के दायरे से बाहर नहीं हो सकता, लेकिन असंवैधानिक काम कई बार होता है राज्यपाल के हाथ से।
नहीं, ये संवैधानिक बात नहीं होती। उस समय पे उन हालात में जो राज्यपाल उचित समझता है वो करता है। और मैं तो अपना पूरा उदाहरण देने के लिए तैयार हूँ, सारे स्पष्टीकरण देने के लिए तैयार हूँ, कैसे किस लिए हालात में मैंने किया, लेकिन वो अपने ठीक संविधान को देखते हुए वो करते हैं। एक दो कोई कर दे गलती हो गई तो हो गई, वो तो मतलब ये Exception does not create the rule. हाँ, रूल में आधे सारे अपने दायरे में रहते हैं।
जी
तो इसमें मैं समझता हूँ कोई दो राय नहीं है। और एक और बात भी समझनी चाहिए आपको, हमारे देश की यहाँ प्रजातंत्र है। अगर जो प्रजातंत्र में कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी हो ना, तो कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी के ऊपर सीमाएं होती हैं, नहीं तो प्रजातंत्र के ऊपर जरा थोड़ी सी जरा उसे कमजोरी होती है। ये इसको हमें बिल्कुल समझना पड़ेगा।
जी। भीष्म बाबू आप कुछ कहेंगे?
हाँ जी बिल्कुल, उन्होंने भंडारी जी ने भी सही कहा और कौशल जी ने भी सही कहा कि कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है, डिफरेंट लेवल्स पर पावर वेस्टेड है। अब ब्लॉक का काम, ब्लॉक ऑफिसर का काम, ब्लॉक का प्रधान का काम तो राज्यपाल नहीं करेगा।
जी।
<laughs> तो इसलिए
आप आप ये मानते हैं कि लोकतंत्र से चुनी हुई सरकारें और आपका नॉमिनेशन मनोनयन के बीच एक ऐसी सीमा है जिसको कोई राज्यपाल तोड़ नहीं सकता और टूटनी भी नहीं चाहिए।
इस यही डिस्कस होकर हुआ नहीं चाहिए,
तोड़नी नहीं चाहिए,
हाँ।
और राज्यपाल उसके अंदर रह के भी बहुत कुछ भूमिका अदा कर सकते हैं।
नहीं चाहिए। और जो, जो जी हाँ, और जो तोड़ रहे हैं गलत कर रहे हैं।
तो ये जो सक्रिय भूमिका की बात है ये बेमानी है इसका मतलब।
तो, तो, तो हम नहीं चाहते हैं कि मुख्यमंत्री की पैसिव भूमिका हो जाए, सक्रिय पैसिव भूमिका, क्योंकि इलेक्टेड लीडर वो हैं, कैबिनेट की अकाउंटेबिलिटी है असेंबली के प्रति, असेंबली के लोग चुने हुए हैं, और राज्यपाल को सबसे बड़ा लोकतांत्रिक टेम्परामेंट का आदमी होना चाहिए।
जी जी। स्वराज जी कुछ कहना चाह रहे हैं?
जब ऐसा कहा गया कि राज्यपाल को प्रोएक्टिव भूमिका निभानी चाहिए, इसका मतलब यही था कि GOVERNOR को अपनी भूमिका निभानी चाहिए, मगर उसका दायरा हाँ। सीमित है। He is not the de facto ruler of the state.
जी धन्यवाद आप सबका, रमेश जी आपका भी और स्वराज जी आपका भी और भीष्म बाबू आपका भी। काफी लंबे अरसे से ये बहस चल रही है कि राज्यपाल की क्या भूमिका रहनी चाहिए। ये बहस आगे भी चलेगी क्योंकि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने राज्यपालों से आह्वान किया है एक सक्रिय भूमिका निभाने का। सिर्फ अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में कितने राज्यपाल किस तरह की सक्रिय भूमिका निभाते हैं और जब सक्रिय भूमिका निभाएंगे हम फिर चर्चा करेंगे इसी प्रोग्राम में राज्यपालों की सक्रिय भूमिका पर। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, खुदा हाफिज।